पेंटन चिडिया घर में दो गोरिला ने कुछ मिठाई पर मुके बाजी मेच लगाया अध्भुत अनुक्रम सेवू एक हाथ से अपने चेहरे की रक्षा करने के लिए दिखाई देता है और दूसरे के साथ अनुक्रम सेवू एक हाथ से अपने चेहरे की रक्षा करने के लिए दिखाई देता है और दूसरे के साथ एंडो में बाहर निकलता है इस महीने की शुरुआत में स्पैर के दौरान एक बिंदू पर ऐसा लगता है कि कि वो इन डोवे के चेहरे से संपर्क करता है लेकिन फोटोग्राफर जो एक नियमिद चिडिया घर आगन तुक है जोड देता है कि वे एक दूसरे को पेंच नहीं करते हैं फोटोग्राफर जो नाम नहीं लेना चाहता ने कहा कि वो बाई और इंडाओ दाई और से प्राप्तन पर था जैसा कि आप तस्वीरों से देख सकते हैं एन डोवे अपनी प्रभुत्व को दिखाने के लिए कि वो पर कूद गया और कि वो अपनी बाहों को ऊपर रख कर खुद का बच्चव कर रहा था ऐसा लगता है कि वे मुके बाजी कर रहें लेकिन मैं आपको आश्वस्त कर सकता हूँ कि वे एक दूसरे को पेंच नहीं करते हैं एन डोवे सबसे प्रभावशाली गोरिल्ला है अन्शिक रूप से उसके विशालाकार के कारण हाला कि इस बार यह प्राप्त करने पर किवू था जो सबसे अधिक होजन प्राप्त करता है पश्चमी लोलंड गोरिल्ला अकसर भोजन पर जुका हुआ पाया जाता है और यह आमतोर पर कक्षा के बारे में होता है अन्दा उच्चारण एंडोवे उच्छतम रेंकिंग गोरिल्ला है जबकि किवू सबसे कम रेंकिंग है कक्षा प्रणाली सबसे बड़ी और सबसे मजबूत पहली पेक लेनी के साथ टाकत पर काम करती है चिडिया घर के रखवाले यह सो निश्चत करने की कोशिश करते हैं कि हर किसी को अपना भोजन का हिस्सा मिल जाए लेकिन यहां आमतोर पर इंडोवे होता है जो पहली पसंद लेता है वेस्टन लोलंड गोरिला के पश्चमी स्तर पर पेंटन चिडिया घर का सनातक समुहा एक गंभीर रूप से लूप्त प्रायर प्रजातियां अंतर आश्ट्रियो गोरिला संद्रक्षन में एक महत्व पून भूमे का निभाता है जो युवा पुरुषों के लिए सामाजिक वातावरण में बढ़ने के लिए कहीं उपलब्द कराता है युरोपिय प्रजनन कारेक्रम के हिस्से के रूप में कुछ अन्य संग्रहों में स्तनातक या पारिवारक समू हो में प्रमुख पुरुष बन सकते हैं